हेलो दोस्त आप सभी का स्वागत हमारी यूट्यूब चैनल एर फॉर्स नेवी श्टेडी पर तो आप सभी को पताएगी एमर की फुल सेलेक्शन बैच आपने हमारे टीम दारा कंटिन्यू करवाय जा रहा है और यहां पर आपको best study material प्रदान करने की कोशिस की जा रही है और short तरीके से आपको पढ़ाय जा रहा है जिसे बच्चों को यहां पर एक कम टाइम के अंतरगा तो only 9-10 मिंट के अंदर एक best topic है उनका clear हो जाए और एक अच्छा education level है उनको यहां पर प्राप्त होई है यहां पर उनको समझाने की कोशिस की जा रही है तो यहां पर आज की जो class है वो आपको पता है कि आपकी जो class है भारत में नदिया है इसको short तरीके से आपको समझाए जाएगा और इस नदी के टोपिक के बारे में बात करें तो first इसमें दो important topic होते है फश्ट है कि इसका उदगमिस्तल कौन सी नदी का कहाए एक तो यह पूछा जाता है कि कौन से सहर के पास कौन सी नदी निकलती है तो यह भी एक important है ठीक है यहां से question पूछने के 40% chance यहने कि कौन सी नदी कहाँ से निकलती है कि कौन से सहर के से कौन सी नदी निकलती है आज हम पढ़ेंगे कि नदी का उदगमिस्तल के बारे में पढ़ेंगे आपकी class 12 है और भारत में नदीया अब तक हम topic यहां पर कर चुके हैं भारत का भोगोल के बारे में दूसरी स्तिती में हम भारत की भोतिक सवरूप के बारे में और तीसरी स्तिती में भारत में preventine topic clear कर चुके हैं only कितनी वीडियो में आपको पता हो तो only यहां पर हम 11 वीडियो में कर चुके हैं और देखो वहां से best concept आपको उठाए गए है एक sort method परदान किया गया है जिसमें हमारा target आपको 50 by 50 marks का है तो आप देख सकते हूं continue एक अच्छा study method परदान किया जा रहा है आप इस चीज़ की tension मतलो आपका paper से एक महीने पहले आपका course है वो clear हो जाएगा cover हो जाएगा इस चैज़ की tension नहले ठीक है यदि आप चैनल पर नहीं तो चैनल को subscribe भीजी वीडियो का like कीजी और share कर दीजी क्योंकि live session आपको पता है चल रहा है तो आप इसके साथ वीडियो को share भी कर सकते हैं अपने दोस्तों बस जो नेवी MR की त्यारी कर रहे हैं डबल एससर के लिए भी उतना यूप यूप यूपते कही करचे कह रहे थे क्योंकि डबल एससर और MR का जो जिके का syllabus होता है वो जिके का syllabus क्या होता है same होता है ठीक है क्या होता है same होता है आज हम पढ़ेगे नदी का उदगम और वो भी 100 ट्रिक्स है, वो भी हमने बनाई है, सारी चीजों को यहाँ पर समझाया जाया है, कि किस तरह हमने 100 ट्रिक्स है, उनको mention किया गया है, और यहाँ पर 100 ट्रिक्स है, उनको लिया गया है, ठीक है, सबी चीजों को यहाँ पर आपका discussion किया जाएगा, best continue जुड़े रह तो किशन नमर फर्ष्ट पे चलते हैं, किशन नमर फर्ष्ट है, अमर कंटे की पाड़े से कौन सी नदी निकलती है, तो यह मैं बता दू, SSR का 2018 का जो एक्जाम हुआ था, ठीक है, सेकंड, उसमें ये कुशन पुछा गया था, ठीक है, तो अमर कंटे की पाड़े से कौन सी नदी निकलती है, बहुत है, अच्छा सवाल है, लगबख जातर बच्चों की स्टोनेर्ट को पता हो, अगर डी उप्सन नेट हो जगा, नर्मदा नदी है, वो अमर कंटे की पाड़े से निकलती है, ये मेरा उद्देश है था कि वास्ता में आपको बताना कि नदी कौन से नदी कहां से निकलती है, ऐसा भी क्यूशन आपके एक्जाम में पुछा जाता है, अब यहां पर देखिए हम बात करेंगे, मैं इंपोर्टेंट जो नदी है, उसमें बात करेंगे, मानसरोर से निकलने वाली नदी के बारे में, हम बात करेंगे, तिब्बत और उथ्प्तर इस चीज़ को जानते हूं इसको एक बार मैप में आपको समझाना था अब यहाँ पर देखिए हम बात करेंगे सबसे पहले आज जिस नदी के तो एक नदी है जिसके बारे में मैं यहाँ पर डिसकेशन करेंगे आप से तो यहाँ पर देखे तिबत में इस्तित मांसरों बोखर्चु हिमनद से कौन सी नदी निकलती है यह भी इक इंपोर्टेंट सवाल है आप बता सकते हो ब्रह्मपुत्र लिगरती है या फिर गंगा निकलती है या फिर सतलज या फिर सिंदू तो यहाँ पर आपको पता है डी उप्सन राइट हो जागा सिंदू नदी है वो कहां से निकलती है तिबत में इस्तित मांसरों के पास बोखर्चु हिमनद से क्या है निकलती है तो ठीक है ये तिब्बत से निकलती है अपर हम बात करेंगे तिब्बत के बारे में और आज हम बात करेंगे अरब सागर में गिरने वाली नदी के बारे में जो भी नदी है हम बात करेंगे main important जो तिबबत से निकलती है उत्र भारत से निकलती है और इसके साथ दूसरी इस्तिती में जो अरब सागर में जाके गिरती है ठीक अरब सागर आपको पता होगा कि जो इंडिया का मैप है इंडिया का मैप की यदि हम बात करें तो इंडिया जो मैप है उसके ये हिस्सा है अरब सागर को रूली तरब जो हिस्सा होता है वो बंगाल की खाड़ी का होता है आप सभी को इस चीज का पता होगा ये हिस्सा बंगाल की खाड़ी वाला होता है और रूली तरब जो हिस्सा होता है वो रब सागर का हिस्सा होता है तो आपने बताये कि सिंदु नदी निकलती हैं, तो यहां पर हम बात करेंगे, सिंदु नदी की सायग नदी कौन-कौन सी है, और जो उत्तर भारत से निकलती है, तिबबत से निकलती है, और अरब सागरमी गरेगी, हम तीन चीजों पर यहां पर एक साथ मेंसन करेंगे, ठीक देखे, कैसे बनेगा, सैसे बनेगा सतलज, ठीक है, रहसे बनेगा रावी, ठीक है, और इसके साथी चैसे चिनाब, और इसके साथी लम से बनेगा जिलम, और यहाँ पर बैसे बनेगा व्यास, ठीक है, तो मेरे इसाब से आपको समझ में आ चुकेगी, यह ट्रिक, यहाँ पर सराब और चिलम यानि कि सै से सतलज रा से रावी बैसे व्यास और चीज से यहाँ पर बनेगी चिनाब और लै से लम से यहाँ पर जेलम ठीक है तो मेरे साब से आपको समझ में आ चुके होगी यह इसकी परमुक सायक न दी है जो या तो उत्र भारत से निकलेगी या तिबबत से निकलेगी और कहाँ पर बढ़ेगी अरब सागर में जाके गिरेगी ठीक है तो यह सब मैंसन किया गया है आपको बार-बार समझा रहा हूँ जिससे आपको किलियर समझ में आ जाए और इनको रोतांग दर्रे के पास से निकलती है तो मेरी साब से आपको अच्छी तरह किलियर रूप से मैंसन में समझ में आ रहा है सारी चीजे जो हम बता रहे है आपको यहाँ पर मेरे उद्देश से सोर्ट मेथड से आपको समझाना और बैस्ट आपके माकसाना यहाँ पर हमारे टीम दा रहा है आपको समझाने की कोशिए से क्यूशन अबर चाल तिबत मिस्तित राकस्ताल हिम्राच कौन से निकलती हो और इसके साथ यह आप वीडियो को देख रहे हो ना तो तो तिबत मिस्ति राकस्ताल दर्रे से राधी से रावी यह निंकलती हो गया रोतांग दर्रे से रोतांग और रह से रावी यानि कि हो गया रावी नदी रोतांग दर्रे से निकलेगी अगले क्यूशन चलते हैं चोथा ठीक है तो इसलिए आँ छमा चाते हैं टेक्निकल टीम ने थोड़ी प्रोब्लम यहां पर किये तिबत में इस ती राकस्ताल हिमनत स यानि कि सहते हैं और सहते हैं सत्लूज ठीक है तो मेरे साबसे आप इस तरह ट्रिक मेंसन कर सकते हो जिससे कि आपको समझ में जाए इसके साथ ही सत्लूज दी है वो बताया गया है कि राकस्ताल दर्रे से यहां पर निकलते हुए आती है और इस तरह यह पाकिस्तान में प्र ओसे रावी्हाँ से घुष्छन पुच्छा सकता है कि व्यास नदी कौन से राजे से निकलते हैं? और इसका PDF है आपको यहाँ पर आज़ टेलिक्राम लिंक पर मिल जाएगा, इसको आकर जाकर जोरेंड कर सकते हो क्योंकि ये थोड़ी से टाफ होते हैं इनको आपको रिवाइज करना है इसलिए अमरे टेकनिकल टीम ने यहाँ पर मैंसन किया है कि आपको यहाँ पर इसका PDF है वहाँ पर WhatsApp ग्रूप और टेकनिकल टेलीग्राम पर मिल जाएगा चाटा क्यूसन है किसमीर गहाटि में इस दि सेषे नाग जना हाँ जील से कौन सी नदी निकलती है आप यहाँ पर ट्रिक बेस समझा रहूँ है जिलम नदी निकलती है, तो एक बार और समझ लिए। जिसे आपकी ट्री का चिटरे दिमाग में बैठ जाए। लिए रोव चुकिया अगले क्यूशन इसके बारे में मेंसन करते हैं तिब्बत मिस्तित मांसुरोड जिल के पास चेमा यूंग डूं हिमन से आपने दिखा बोखर्चु हिमनत से निगलती है वो कौन सी नदी सिंधु नदी यदि हमसे पूछ लिया जाए बड़ी नदी के ब बहुत अच्छा सवाल है तो आपको सभी को पता होगा गंगोतरी हिमनत से जो नदी निकलती है वो गंगा नदी निकलती है किशन नमबर 10 को आपको जवाब देना है ये निवी अमार में आपको ओनलाइन था जो सबसे पहले उसमें पूछा गया सवाल था कि किस नदी को लेकर भारत बांगलादेश में विवाग चल रहा है ये आपको कॉमेंट बोक्स में जवाब देना है जब वीडियो ओफ रही है और इसके साथ ही अगली वीडियो में आपको और जो कहां से कौन सी नदी निकलती है उनके बारें बताए जाएगा और उससे आगे बताए जाए कौन सा सहर कौन सी नदी के किनारी बसा हुआ तो मिलते नेक्स च्टूडियो में तब तक के लिए जह जबारत और करने से ही आपके दिमाग में अच्छी तरह बैठेगी वीडियो को दुबारा से देख लीजी दो तिन बार जिसे आपके दिमाग में सेट हो जाए यदि आपका 20 मिन्ट में कोई भी अच्छी तरह पॉर्षन है तो बहुत बड़ी बात है और मेरे साब से ऐसा पॉर्षन आ आपको कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा जिस तरह यहां पर वीडियो में प्रवेड़िट किया जा रहा है